नमस्कार, nagpur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
स्वामी दयानंद सरस्वती के शिष्य व क्रांतिकारी विचारों के धनी स्वामी श्रद्धानंद का बलिदान दिवस दयानंद आर्य कन्या विद्यालय एवं कनिष्ठ महाविद्यालय के प्रांगण में उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए मनाया गया। सर्वप्रथम यज्ञ व हवन का आयोजन किया गया। उसके पश्चात मिडिल स्कूल की छात्राओं द्वारा काव्य पाठ तथा हाई स्कूल की छात्राओं द्वारा भजन प्रस्तुत किया गया। कनिष्ठ महाविद्यालय की कक्षा ग्यारहवीं की छात्रा कुमारी विद्या गुप्ता ने स्वामी श्रद्धानंद के जीवन से जुड़ी घटनाओं के संबंध में छात्राओं को विस्तार से जानकारी दी। साहित्यिक गतिविधियों की अध्यापिका संगीता सखदेव ने स्वामी जी के जीवन, सिद्धांतों व आदर्शों पर प्रभावशाली जानकारी दी। देश तथा धर्म के लिए यदि प्राणों की बलि भी देनी पड़े तो स्वामी श्रद्धानंद जी का अनुसरण कर संकोच नहीं करना चाहिए। इस आशय के विचार दयानंद आर्य कन्या विद्यालय व कनिष्ठ महाविद्यालय की प्राचार्य तेजिंदर वेणुगोपाल ने व्यक्त की। स्वामी जी को श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्होंने छात्राओं को स्वामी जी के बताए गए मार्ग पर चलने की प्रेरणा दी। कार्यक्रम में मिडिल स्कूल, हाई स्कूल तथा जूनियर कॉलेज द्वारा गठित कार्यकारिणी समिति के सदस्य को शपथ दिलवाई गई। प्राचार्य महोदया ने शपथ दिलवाते हुए पूरी निष्ठा के साथ अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने का अनुरोध किया। आम आदमी पार्टी द्वारा दिल्ली में तीसरी बार जोरदार जीत दर्ज करने के बाद अब आम आदमी पार्टी हाईकमान गुजरात, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा में भी चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। महाराष्ट्र में भी महानगर पालिका के चुनाव के मद्देनजर आपके विदर्भ संगठन मंत्री आकाश सपेलकर पूरे विदर्भ में दस हजार युवाओं को जोड़ने हेतु युवा जोड़ो अभियान चला रहे हैं। सपेलकर ने बताया कि राजनीति में युवाओं की बहुत बड़ी भूमिका रही है। शिक्षित और जिम्मेदार युवा नागरिक राजनीति की परिभाषा बदल सकते हैं। यदि शिक्षित जागरूक युवक राजनीति में आएगा तो राजनीति की परिभाषा जरूर बदलेगी। राजनीति विकास पर आधारित होगी। हाल ही में सदर स्थित अंजुमन कॉलेज में आम आदमी पार्टी का युवा जोड़ो अभियान चलाया गया। सदर परिसर में युवा जोड़ो अभियान को युवाओं का जबरदस्त प्रतिसाद मिला। कई युवाओं ने पार्टी में काम करने की इच्छा जताई। युवा जोड़ो अभियान विदर्भ की हर तहसील में चलाया जाएगा। इस अभियान को सफल बनाने के लिए नीलेश गोयल, Nagpur संगठन मंत्री छत्रपति शर्मा, रविंद्र गिदोड़े, अमित मोने, इमरान कुरैशी, दिलीप ताले, विशाल पारधी, वैभव खंडेलवाल, अनुज समुद्रे, सुमित धात आदि का महत्वपूर्ण योगदान रहा। श्री दिगंबर जैन मंदिर तुलसी नगर शांतिनगर में सिद्ध चक्र महामंडल विधान एवं विश्व शांति यज्ञ आयोजित किया गया। इस अवसर पर रविवार को आचार्य श्री विद्यासागर जी महामुनि राज के परम शिष्य मुनि श्री पावन सागर महाराज, मुनि श्री सुंदर सागर महाराज, मुनि श्री महान सागर महाराज, मुनि श्री विदित सागर महाराज ने प्रवचन दिया। दिगंबर जैन महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सुमत लल्ला जैन सहित कई पदाधिकारियों ने इस कार्यक्रम के सफल आयोजन में महत्वपूर्ण योगदान दिया।
भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के अवसर पर गांधी सागर के पास स्थित शिक्षक सहकारी बैंक के सभागृह में सुशासन दिवस कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि सुशासन का अर्थ भ्रष्टाचार मुक्त शासन, गुड गवर्नेंस एवं नागरिकों को न्याय दिलाना है, परंतु आज के जमाने में इस सुशासन के लिए भी हर छोटे बड़े कार्य को कंप्यूटर से जोड़ना जरूरी हो गया है। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जहां भी है वहां इस नियम पर 100% अमल में लाना हम सभी का कर्तव्य है, तभी तो श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी के सुशासन का सपना पूरा होगा। इस अवसर पर चंद्रशेखर बावनकुले का विधान परिषद चुनाव में निर्वाचित होने पर गडकरी के हस्ते शॉल एवं गुलदस्ता देकर सत्कार किया गया। महापौर दयाशंकर तिवारी ने अटल बिहारी वाजपेयी के Nagpur दौरे की अनेक यादों को ताज़ा किया। सांसद डॉक्टर विकास महात्मे, शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, कृष्णा खोपड़े, मोहन मते, पूर्व विधायक अनिल सोले, गिरीश व्यास, मिलिंद माने, प्रदेश उपाध्यक्ष संजय भेड़े, विदर्भ के संगठन मंत्री डॉक्टर उपेंद्र कोठेकर के हस्ते सभी मंडलों के मेहनती बूथ प्रमुख एवं शक्ति केंद्र प्रमुखों को सम्मान चिन्ह देकर सत्कार किया गया। नेताजी नगर म्हाडा कॉलोनी के पास स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी उद्यान में भारत रत्न पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी का प्रथम म्यूरल वर्क स्मारक का लोकार्पण विधायक कृष्णा खोपड़े के हस्ते हुआ। स्मारक का निर्माण प्रभाग 24 के नगर सेवक तथा पूर्व मनपा सभापति प्रदीप पोहाने के अथक प्रयास से उनके सभापति काल के निधि से हुआ। इस अवसर पर विधायक खोपड़े ने स्वर्गीय वाजपेयी के जीवन और उनके अपार योगदानों पर प्रकाश डाला। इस अवसर पर प्रमोद पेंडके, संजय अवचट के अलावा भारतीय जनता पार्टी के पूर्व Nagpur के अनेक पदाधिकारी, कार्यकर्ता व स्थानीय नागरिक उपस्थित थे। Nagpur के विभिन्न क्षेत्रों में क्रिसमस का त्योहार हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। क्रिसमस से पूर्व Al Aziz education social welfare multipurpose की ओर से सद्भाव समारोह मनाया गया। नवीन सैंटियागो द्वारा कार्यक्रम की शुरुआत ईश प्रार्थना से हुई। इसके पश्चात क्रिसमस केक काटा गया। सलमा खान, अब्दुल अमानी कुरैशी, अमजद खान तथा यास्मीन कुरैशी ने समाज बंधुओं और विद्यार्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं दी। जॉयस डेल्फिन और जॉन सेंडा के कैरल सॉन्ग गाए जाने के बाद भाषण में एडवोकेट लिनेट सेंटियागो ने प्रभु के जीवन और कार्यों पर प्रकाश डाला। सलमा खान ने अपने उद्बोधन में कहा कि ये केवल ईसाई समुदाय का ही नहीं अपितु पूरे विश्व का त्योहार है। ये करुणा, दया, विश्वास एवं प्रेम का त्योहार है। कार्यक्रम के आयोजक अब्दुल अमानी कुरैशी ने धन्यवाद प्रस्ताव ज्ञापित किया। हाजी शोएब कुरैशी, मंगेश चोपड़े आदि श्रद्धालु उपस्थित थे। सालों से अटके हकीम जी के वाड़े के पास की सड़क का भूमि पूजन कर रोड का काम नगर सेविका विद्या राजेश कन्हेरे के अथक प्रयासों से शुरू किया गया। स्थानीय लोगों को काफी दिनों से सड़क खराब होने से परेशानी हो रही थी। काम शुरू होने से परिसर के लोगों ने आभार व्यक्त किया। इस अवसर पर अल्पसंख्यक मोर्चा महामंत्री राशिद काजी, नफीसा शेख, सविता उमाठे, सैयद सादिक, कलाम शेख, मोहसिन पटेल, अल्ताफ खान, शहजाद शेख, सलाम मंसूरी, अनिल खापेकर, नजम नकवी, चंदू निपाने आदि उपस्थित थे।
हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने उम्मीद जताई थी कि नवीनतम तकनीक की मदद से ज्यादा दूध देने वाली गायों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए और इससे विदर्भ में दुग्ध क्रांति लानी चाहिए। उन्होंने मदर डेयरी की कार्यप्रणाली पर नाराजगी जताते हुए कहा कि संबंधित अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के बारे में विचार किया जाएगा। एग्रोविजन के तहत विदर्भ में डेयरी व्यवसाय के अवसरों पर आयोजित कार्यशाला के उद्घाटन सत्र में वे भाषण दे रहे थे। शनिवार को कविवर्य सुरेश भट्ट सभागृह में आयोजित इस कार्यशाला में पशुपालन एवं डेयरी विकास मंत्री सुनील केदार, पूर्व मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले, महाराष्ट्र पशु एवं मत्स्य विज्ञान विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर आशीष पातुरकर, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के अध्यक्ष मिनेश शाह, मदर डेयरी के समन्वयक रविंद्र ठाकरे, मनीष बंदिश, शोधकर्ता डॉक्टर श्याम झंवर, जिला परिषद सभापति रश्मि बर्वे, सभापति तापेश्वर वैद्य, एग्रोविजन आयोजन समिति के सचिव रवि बोरटकर, सलाहकार समिति के अध्यक्ष डॉक्टर सी डी माई मुख्य रूप से उपस्थित थे। केंद्रीय मंत्री गडकरी ने कहा कि मदर डेयरी विदर्भ में उम्मीद और जरूरतों के मुताबिक काम नहीं कर पा रही है, भले ही वह पिछले तीन चार सालों से यहाँ अपना कार्य कर रही हो। सुप्रसिद्ध मोटिवेशनल स्पीकर वाधनदास तलरेजा की स्पीच का आयोजन शनिवार शाम सात बजे सिंधुड़ी यूथ विंग के सिंधुड़ी सहेली मंच Nagpur की ओर से फेसबुक के सुहीणा सिंधी पेज पर लाइव किया गया। सिंधुड़ी यूथ विंग के अध्यक्ष राकेश मोटवानी व महासचिव महेश चेलानी ने बताया कि सिंधुड़ी यूथ विंग के संयोजक तुलसी सेतिया के संयोजन में आयोजित इस कार्यक्रम में वाधनदास तलरेजा ने लाइफ मैनेजमेंट व सेल्फ डेवलपमेंट इस सीरीज के तहत कंफर्ट जोन विषय पर मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर सुहिना सिंधी पूना के अध्यक्ष पीताम्बर ढलवानी, मनपा Nagpur के पूर्व स्थायी समिति के अध्यक्ष Virendra Kukreja, Sindhi Hindi girls high school Panchpaoli की शिक्षिका प्रीति केवल रामानी तथा लेखक किशोर लालवानी विशेष अतिथि के रूप में उपस्थित थे। सिंधुड़ी सहेली मंच की अध्यक्षा कंचन जग्यासी व महासचिव मंजू कुंगवानी, संजीवनी फाउंडेशन व समस्त पदाधिकारियों समेत बड़ी संख्या में दर्शकों ने तलरेजा की स्पीच का लाभ लिया। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
श्री मधुसूदन बापूजी की प्रेरणा से कोडुमल धनराजानी द्वारा सप्तदिवसीय श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन रविवार 26 दिसंबर से लेकर 1 जनवरी 2022 तक जारी है। इस कथा का समय प्रतिदिन शाम चार से सात बजे तक रहेगा। दामोदर दास की वाणी में भागवत कथा का सीधा प्रसारण YouTube चैनल दामोदर दास एवं फेसबुक पेज दामोदर दास पर किया जाएगा। सभी भक्त घर बैठे श्रीमद् भागवत कथा का लाभ ले सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए कार्यक्रम के आयोजकों से संपर्क किया जा सकता है। वाड़ी में बांके बिहारी मंदिर प्रांगण पर श्रीमद् भागवत ज्ञान यज्ञ सप्ताह की शुरुआत हुई। इकहत्तर महिलाएँ मंगल कलश लेकर बैंड बाजे के साथ नगर भ्रमण करते हुए भागवत कथा स्थल तक पहुँचे। आचार्य पंडित अमरीश शर्मा भगवान राधा कृष्ण की झांकी के साथ रथ पर विराजमान थे। शोभा यात्रा पर उत्तर भारतीय सभा के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष उमाकांत अग्निहोत्री के मार्गदर्शन में गजानन सोसाइटी दत्तवाड़ी में शोभा यात्रा पर पुष्प वर्षा द्वारा भागवत भगवान का अभिवादन किया गया व समाज एवं समस्त मानव जीवन के लिए मंगल कामनाएँ की गई। विदर्भ अध्यक्ष डीपी सिंह व जिला अध्यक्ष राम प्रताप शुक्ला ने कहा कि भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि कर्म वो फ़सल है जिसे इंसान को हर हाल में काटना पड़ता है, इसीलिए हमेशा अच्छे बीज बोए ताकि फ़सल अच्छी हो। इस कार्यक्रम के संयोजक प्रवीण सिंह तथा सुष्मित सिंह राजपूत है। इस मौके पर doctor Hargovind Murarka, Manoj Singh, M M Sharma, TP Tiwari, H N Titre, Jaiprakash Pandey, Manoj Soni, Vivek Pandey, Sapna Jhijhotiya, Lali Chaubey, Ramsakha Shukla, Rakesh Singh, Ashish Dubey, Santosh Bhagat, Amrish Dubey, Rakesh Tripathi, Kapil Yadav, Vivek Singh, K C Sharma, Shambhu Sharma, K K Singh, Sudhir Sharma, Marbate, Virendra Chauhan, Brijbhushan Tiwari आदि उपस्थित थे। ज़िले समेत राज्य में कोरोना मरीजों की संख्या में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से बढ़ते खतरे को देखते हुए जिला प्रशासन ने आज उच्च स्तरीय अधिकारियों की बैठक बुलाई और कर्फ्यू सहित नए प्रतिबंध जारी किए। कलेक्टर आर विमला ने शनिवार को Nagpur के एम्स मेडिकल मेयो अस्पताल का दौरा किया और आपातकालीन स्थिति में कोविड वार्ड के पूर्ण संचालन के लिए तैयार रहने के निर्देश दिए। जिला प्रशासन की शनिवार को सुबह 10 बजे आपातकालीन बैठक हुई और प्रत्येक विभाग को स्वास्थ्य व्यवस्था को अलर्ट रखने के निर्देश दिए गए। जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, कलेक्टर आर विमला के साथ मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, पुलिस उपायुक्त बसवराज तेली, अतिरिक्त मनपा आयुक्त राम जोशी, निवासी डिप्टी कलेक्टर विजया बनकर, जिला सर्जन डॉक्टर देवेंद्र पातुरकर, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सेलोकर समेत तमाम विभागाध्यक्ष मौजूद रहे। राज्य सरकार द्वारा रात्रिकालीन कर्फ्यू लगाने के निर्णय को देखते हुए Nagpur में रात नौ बजे से सुबह छह बजे तक कर्फ्यू लगाने का सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया।
भारतीय दिव्यांग यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतू कश्यप ने राजेश जायसवाल के सामाजिक कार्यों व दिव्यांगों के लिए कार्य करने की प्रबल इच्छा शक्ति को देखते हुए उन्हें महाराष्ट्र प्रदेश का अध्यक्ष नियुक्त किया है। उल्लेखनीय है कि राजेश जायसवाल महाराष्ट्र पुलिस सेवा से उपनिरीक्षक पद से सेवानिवृत्त हुए हैं। सेवानिवृत्ति के उपरांत वे दिव्यांगों की सेवा का व्रत लेकर सतत सक्रिय है और दिव्यांगों की सहायता तथा मानव सेवा के लिए सदैव प्रयासरत है। उनके साथ प्रदेश कार्यकारिणी में शामिल होने के लिए संबंधित पदाधिकारियों से संपर्क किया जा सकता है। देश के महान कवि एवं पूर्व प्रधानमंत्री दिवंगत अटल बिहारी वाजपेयी को भाजपा सहित विविध संगठनों ने उनकी सत्तानवेवीं जयंती पर भावपूर्ण आदरांजलि दी। इस दिन को भारतीय जनता पार्टी ने सुशासन दिवस के रूप में मनाते हुए विविध कार्यक्रमों का आयोजन किया। भाजपा महिला मोर्चा ने अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन के अवसर पर द्वारकामई होटल के निकट सामाजिक भवन में पुष्पांजलि अर्पित की। गणेश पेठ में सांसद हेल्थ कार्ड कैंप का आयोजन किया गया। साथ ही कुछ जरूरतमंद बच्चों को ऊनी टोपी भी दी गई। अश्विन निमजे ने स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में विस्तार से जानकारी दी और उनकी कविताओं को सुनाया। कार्यक्रम में नीरजा पाटिल, सरोज तलमले, प्रीति गायधने, रेखा निमजे, वर्षा मेहर, सविता उमाठे, रजनी जैन, विनायक डेहनकर, प्रकाश मोरे, पंकज सालुंके, आशा देशमुख, सरोज पेशकर, ज्योत्सना मोतेवार, संगीता बेहरखेड़े, रत्ना शिर्के, मंजुषा राखुंडे, राशि पटले, मीना कपूर, सोनाली भगत, अर्चना लोही उपस्थित थे। भाजपा ओबीसी मोर्चा पूर्व Nagpur जनसंपर्क कार्यालय की ओर से वाठोड़ा Nagpur में अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती मनाई गई। इस अवसर पर पूर्व Nagpur भाजपा मंडल अध्यक्ष संजय अवचट, विनोद बागड़े अध्यक्ष भाजपा ओबीसी मोर्चा पूर्व Nagpur, संपर्क प्रमुख सुनील सूर्यवंशी, गिरीश पिल्लई, महासचिव पंकज तालेकर, मीडिया प्रमुख सुशील जी, रवि जोगे, भूपेंद्र अंधारे, सौरभ बलपांडे, दीपक साहू, विलास नाकाड़े, अरविंद पटेल, आयुष सोलंकी, आकाश सुसारे, राजू गायधनी, आकाश पवार, रोशन गुप्ता, दिलीप तुले, राजीव पाटनकर, सूरज शाहू, अमित अग्रवाल, गोपाल शर्मा, भावना पांडे, नर्मदा चांदेकर, मनीषा बावनकर, वर्षा बागड़े, सारिका चौधरी, रीना कापसे, नीलिमा बोरकर, रंजना माटे सहित अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी की सतानबेवीं जयंती विधायक गिरीश व्यास के महाल स्थित जनसंपर्क कार्यालय में बड़ी सादगी के साथ मनाई गई। विधायक व्यास ने अपने जनसंपर्क कार्यालय में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की तस्वीर पर पुष्पांजलि अर्पित की। उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए विधायक व्यास ने सभी को संबोधित किया और कहा कि राजनीति के शिखर पुरुष पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन को भारतीय जनता पार्टी सुशासन दिवस के रूप में मना रही है। विधायक व्यास ने कहा कि भारतीय लोकतंत्र में नए विचारों एवं सियासी संस्कृति का सूत्रपात करने वाले अटल जी ने देश में गुड गवर्नेंस की मिसाल पेश की थी।
अटल के सानिध्य में मुझे व्यक्तिगत और राजनीतिक तौर पर बहुत कुछ सीखने को मिला। उनके आदर्श, विचारधारा एवं राष्ट्र उत्थान के प्रति लगन का भाव हम सभी के लिए एक प्रेरणा है। भारत को नए युग में ले जाने वाले इस पुण्यात्मा को भारतवर्ष सदैव याद रखेगा। इस अवसर पर मुख्य रूप से डॉक्टर मेठी, विनोद आष्टीकर, नरेश जुम्मानी, राकेश गांधी, दशरथ मस्के, अतुल छोटाई, ओमकार राहटे, मनोज तिवारी, आदित्य व्यास, लक्ष्मण व अनेक पदाधिकारीगण उपस्थित थे। पर्यटक मित्र चंद्रपाल चौकसे द्वारा निर्मित प्रसिद्ध रामधाम तीर्थ क्षेत्र व लाइट हाउस वाटर पार्क मनसर में लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज सबसे बड़ा ओम वैष्णो देवी मंदिर, बर्फानी महाराज का प्रसिद्ध शिवलिंग, एग्रो पार्क की मौजूदगी के बीच प्रकृति रम्य वातावरण में सुवी बर्ड पार्क निर्माण करने की संकल्पना चंद्रपाल चौकसे को सूझी। इस संकल्पना को साकार रूप देते हुए सुवी बर्ड पार्क को पर्यटकों के लिए खोल दिया गया। इस पार्क का लोकार्पण पशु संवर्धन मंत्री सुनील केदार के हाथों तथा जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे की उपस्थिति में किया गया। इस अवसर पर पर्यटक मित्र चंद्रपाल चौकसे ने शॉल श्रीफल देकर उनका सत्कार किया। कैबिनेट मंत्री सुनील केदार ने कहा कि Nagpur जिले में पर्यटन को चंद्रपाल चौकसे ने नई पहचान दी है। उन्होंने संपूर्ण महाराष्ट्र में पर्यटन पर जोर देकर काम करना चाहिए। इस अवसर पर महाराष्ट्र कांग्रेस प्रवक्ता अतुल लोंढे, एस क्यू जमा, तापेश्वर वैद्य कृषि सभापति नरेश बर्वे, दुदाराम सव्वालाखे, सुनील रावत, सुमित्रा कुंभारे, माटे मैडम, योगेश देशमुख, शांता कुमरे, मीनाताई कावले उपस्थित थे। आदिवासी हलवा समाज के जगदीश खापेकर के नेतृत्व में Nagpur के झाड़े चौक में हलबा जनजाति के युवकों द्वारा पाँच दिनों से उपोषण चल रहा है, लेकिन हलबा समाज की मांगों की सुध लेने राज्य सरकार व केंद्र सरकार से कोई भी नहीं आया। इसके चलते सरकार का ध्यान अपने समस्या की ओर आकर्षित करने हेतु यह आंदोलन किया गया। साथ ही ये मांगे पूर्ण न होने पर आंदोलन और तीव्र करने की चेतावनी हलबा एल्गार मार्च द्वारा दी गई है। उपोषणकर्ता रवि पौनीकर, रवि पराते, दुर्गेश पारखेड़कर, राहुल पराते तथा अन्य आंदोलनकारियों का सहयोग रहा। प्रवीण भीसीकर, अश्विन अंजीरकर, श्रावण खापेकर, सावजी, यशस्वी नंदनवार, ज्योति भीसीकर, दीपक देवघरे, पुरुषोत्तम सेलोकर, मोतीराम मोहाड़ीकर, चेतन निखारे, शुभम पौनीकर, प्रमोद गोराडी, लक्ष्मण खापेकर, मनोहर राव पारखेड़कर, दीपक उमरेडकर, राजेश बंडे, शैलेश कोहाड़, पंकज बिनेकर, विजय पौनीकर, सुरेश देवीकर, विनोद पौनीकर, शिवशंकर रणदीवे, गुणवंत झाड़े, प्रशांत सोनारघरे, शेखर पौनीकर, मुकेश मासुरकर, प्रमोद गडीकर, आनंद धकाते, पंकज बिनेकर, सुरेश देवीकर, राजू सोनानी, लक्ष्मण पोटे ने आंदोलन के दौरान प्रदर्शन किया।
आईसीएआई की Nagpur शाखा ने हाल ही में चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रीमियर लीग 2021 का आयोजन किया। इस आयोजन का शीर्षक प्रायोजक आरसी प्लास्टो ग्रुप था। इस कार्यक्रम में प्लास्टो ग्रुप के प्रबंध निदेशक विशाल अग्रवाल ने अपने संबोधन में कहा कि हर व्यक्ति के जीवन में बाधाएं आती है, जो इस अवसर पर आगे बढ़ता है वही जीतता है। सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। सफलता प्राप्त करने के लिए शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य दोनों को संतुलित करने की आवश्यकता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट हमारे देश के वित्तीय वास्तुकार है, जो हमारे देश की पूरी अर्थव्यवस्था का प्रबंधन करते हैं। उन्होंने कहा कि स्पोर्टिंग प्लास्टो सीएपीएल कप 2021 के लिए आईसीएआई Nagpur शाखा से जुड़ना प्लास्टो ग्रुप के लिए एक सौभाग्य की बात है। उन्होंने सीए साकेत बागड़िया और उनकी टीम के नेतृत्व में आईसीएआई की टीम Nagpur शाखा को न केवल शानदार गतिविधियां करने के लिए बल्कि इस तरह के खेल आयोजनों से सदस्यों की फिटनेस का ख्याल रखने के लिए भी शुभकामनाएं दी।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।